Hello friends, welcome back to Parcham. I am Richa. आज के सेशन में हम और आप डिस्कस करने वाले हैं सिक्स मंथ्स के Index और रैंकिंग्स इंटरनेशनल लेवल पे, यानी कि कोई भी एक पैरामीटर है उसमें वर्ल्ड की अलग अलग कंट्रीज़ के मुकाबले इंडिया की ranking कौन सी रहने वाली है। एग्जामिनेशन पर्सपेक्टिव से इंपॉर्टेंट टॉपिक है, एग्जाम में सवाल देखने को मिलता ही मिलता है। अच्छा, अभी हम पिछले कुछ समय से सिक्स मंथ्स का कंपाइलेशन लेकर के आ रहे हैं। जैसे हमने six months military exercises, defence news, science technology news या फिर Index ranking report national level की जो थी वो कवर की थी। आज के वीडियो के अंदर हम सिर्फ इंटरनेशनल ranking और रिपोर्ट लेंगे। अगर आपको नेशनल वाली भी रेफर करनी है, बाई चांस आपने प्रीवियस वीडियो नहीं देखा है तो पूरी प्लेलिस्ट का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप उस पर जस्ट क्लिक कीजिए और छः महीने के सारे कंपाइलेशन आप देख सकते हो। ओके, तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का सेशन। पहली न्यूज़ आपको हिंदी इंग्लिश दोनों में देखने को मिल रही है, मैं हिंदी में समझाते चलूँगी, मैटर आपको अधिकतर इंग्लिश में ही देखने को मिलेगा। Which city has been adjudged as world's most polluted capital city in IQ Air's 2021 World Air Quality Report? सवाल ध्यान से देखिएगा कि IQ Air 2021 World Air Quality Report, ये क्वालिटी, ये रिपोर्ट सामने आई और इसमें जितनी भी कैपिटल सिटीज़ हैं दुनिया की उनके, उनको चेक किया गया एयर क्वालिटी के हिसाब से, यानी कि सबसे ज़्यादा एयर क्वालिटी कहाँ की पोल्यूटेड है, कौन सी सिटीज़, सिर्फ कैपिटल सिटीज़ का ये स्टडी किया गया। तो हमसे पूछा जा रहा है कि वर्ल्ड की सबसे ज़्यादा पोल्यूटेड कैपिटल सिटी इस रिपोर्ट के हिसाब से कौन सी निकल के आई है? नई दिल्ली निकल के आई है, न्यू दिल्ली। सो इंडिया की New Delhi air quality I Q Airs की 2021 की एयर क्वालिटी रिपोर्ट में टॉप पे आई है। सेकंड नंबर पे रही है बांग्लादेश की ढाका, बांग्लादेश की ढाका वो सेकंड। अच्छा, ये तो हुई कैपिटल सिटी की बात। अगर हम पूरे कंट्री की बात करें तो टॉप किसने किया है? बांग्लादेश ने टॉप किया है एज अ कंट्री। सबसे ज़्यादा पोल्यूटेड एयर बांग्लादेश की देखी गई और इंडिया को फिफ्थ नंबर पे रैंक किया गया है मोस्ट पोल्यूटेड कंट्री के तौर पे। और ये ranking कौन सी है? वर्ल्ड एयर क्वालिटी रिपोर्ट के अंदर जो रैंक इशू किया गया उसके हिसाब से ये है। ठीक है जी, यहाँ तक की बात क्लियर। अब आ, ये ना जब भी आप अगर in case you happen to take PDF या अगर आप स्क्रीनशॉट भी लेते हैं तो साइड में जो भी पिक्चर्स दी जाती हैं एक बार उन पर भी नज़र डाल लिया कीजिए, काफ़ी सारा इंपॉर्टेंट डेटा आप यहाँ से भी उठा सकते हैं। इस रिपोर्ट के हिसाब से ज़ीरो टू फिफ्टी या अगर पर्टिकुलेट मैटर है एयर में तो उसको गुड माना जाएगा। इसी तरह से पूरी स्केल दी हुई है कि हैजार्डस यानी कि बहुत ही ज़्यादा नुकसानदायक एयर क्वालिटी कब मानी जाती है, जब 301 से 500 पर्टिकुलेट मैटर जो है वो हवा के अंदर पाया जाए। तो ये आपको थोड़ा आइडिया दे देगा। Then most polluted countries Bangladesh, Chad, Pakistan, Tajikistan और फिफ्थ नंबर पे India. Then most polluted capital cities, so New Delhi, Dhaka, N'Djamena, Dushanbe and Muscat. तो ये थोड़ी सी एडिशनल इन्फो आपको साइड में पिक्चर्स से भी मिल जाएगी, right. So do not overlook these pictures, these are important.
Next, Moradabad, uh, Moradabad city in Uttar Pradesh state of India has been ranked as the world's second most noise polluted city. अब हम किसकी बात कर रहे हैं? नॉइज़ पोल्यूशन की बात कर रहे हैं। As per annual frontiers report 2022 of UNEP, United Nations Environment Programme, UNEP. Which city has topped this list? तो क्या समझ में आया कि भाई उत्तर प्रदेश की जो मुरादाबाद सिटी है उसको नॉइज़ पोल्यूशन के केस में सेकंड मोस्ट, दुनिया की सबसे second most noise polluted city माना गया है। और ये जो लिस्ट है, ये जो रिपोर्ट है, ये कौन सी है? एनुअल फ्रंटियर रिपोर्ट है यूएनईपी की। आपसे पूछा जा रहा है सबसे ज़्यादा नॉइज़ पोल्यूटेड सिटी कौन सी है, ठीक है। The answer is Dhaka, Bangladesh की कैपिटल ढाका। तो ढाका के हाल थोड़े ख़राब ही दिख रहे हैं ना, एयर पोल्यूशन हुआ या नॉइज़ पोल्यूशन हुआ, सो ऊपर ही देखने को मिल रही है। एयर पोल्यूशन में हमने देखा सेकंड नंबर पे, नॉइज़ पोल्यूशन में फर्स्ट नंबर पे है। और ये जो स्टडी थी ये 61 सिटीज़ की की गई, जिसमें ढाका ने टॉप किया है और मुरादाबाद सेकेंड नंबर पे है noise pollution. Okay, and city ने कितना नॉइज़ पोल्यूशन रिकॉर्ड किया है? 119 डेसिबल, 119 डेसिबल, और uh, 2021 का सबसे हाईएस्ट ये रहा इस रिपोर्ट के हिसाब से। और मुरादाबाद जो कि सेकंड आई है उसका 114 डेसिबल्स का नॉइज़ पोल्यूशन देखा गया, राइट। अब अगर हम डेसिबल, जो भी नॉइज़ पोल्यूशन होता है, साउंड होता है जो, वो डेसिबल्स में देखा जाता है और इसीलिए आप डेसिबल्स देख रहे हैं। सबसे क्वाइटेस्ट सिटीज़ की बात करें जहां नॉइज़ पोल्यूशन सबसे कम देखा गया तो इरबिड जॉर्डन की, लियोन फ्रांस की, मैड्रिड स्पेन की। इसमें भी इरबिड जो है जॉर्डन की वो सबसे शांत रही। फिर इंडिया की सबसे नॉइजी सिटीज़ की बात करें तो मुरादाबाद टॉप पे है ही, वर्ल्ड में सेकंड नंबर है लेकिन इंडिया में टॉप हो गई, कोलकाता, आसनसोल, जयपुर और दिल्ली। सो, uh, अगर आपको आज वाले uh, जो भी मैं पढ़ा रही हूँ उसका पीडीएफ चाहिए तो parchamclasses dot in website है, वहाँ से आप ले सकते हैं। लेकिन अगर आपको एक एक पीडीएफ लेने का लोड नहीं लेना हर टाइम तो आप सब्सक्रिप्शंस पे मूव कर सकते हैं। PARCHAM ऐप पे न सिर्फ आपको सब्सक्रिप्शंस मिलेंगे, फ्री कंटेंट और क्विज भी बहुत सारी आपको मिल जाएंगी। And I wanted to tell you some new feature जो हमने शुरू किया है और आपके लिए बहुत यूज़फुल है। तो देखिएगा, डेली फ्री pdfs दो वैरायटी के आपको PARCHAM ऐप के फ्री कंटेंट सेक्शन में देखने को मिलते हैं। एक तो डेली सीए का पीडीएफ आपको मिल जाता है, दूसरा द हिंदू वोकैब, एक नया फीचर हमने शुरू किया है, डेली उसके पीडीएफ वोकैबुलरी के आपको वहाँ मिलते हैं। नंबर टू, वीकली वोकैब क्विज। आप सीए क्विज तो टेलीग्राम पे अटेम्प्ट कर ही रहे हो, वीकली वोकैब क्विज भी आती है PARCHAM की और वो PARCHAM ऐप पे आती है। और ये नया फीचर अभी हम रिसेंटली स्टार्ट कर रहे हैं from this month end, which is monthly quiz. Yes, आप लोगों की डिमांड आ रही थी कि मैम मंथली एक रिवीजन हो जाए या करंट, अ, कंसोलिडेटेड वीडियोस तो आती ही हैं मंथली सीए की, लेकिन एक, अ, क्विज फॉर्मेट हो जाए तो मंथली सीए क्विज हम आपके लिए ले आए हैं। थर्टी फर्स्ट ऑफ अगस्त को होगी PARCHAM ऐप पे। सिमिलरली मंथली वोकैब क्विज भी आपकी होगी PARCHAM ऐप पे। कब होगी, किस टाइम होगी, उन सबके लिए आप सोशल हैंडल से जुड़ जाइए, वहाँ आपको सारी इन्फो मिल जाएगी। ओके, और जो मैं आपको सब्सक्रिप्शंस की बात बता रही हूँ, सो मंथली सीए पीडीएफ का भी सब्सक्रिप्शन अवेलेबल है और पूरा पीडीएफ बैंक भी अवेलेबल है जिसमें सारे सब्जेक्ट के सारे पीडीएफ आ जाते हैं। So they are very economic on the pocket also और आपके लिए हैंडी है। ऐप डाउनलोड करके आप सारी चीज़ें एक्सेस कर सकते हो। कोर्सेज भी अवेलेबल हैं ऐप के ऊपर। सो ये सारी information I hope will be useful for you. Do, uh, make the most of whatever is being provided. काफ़ी सारा कंटेंट हम प्रोवाइड कर रहे हैं आपको और आपकी प्रैक्टिस के लिए भी काफ़ी सारी चीज़ें कर रहे हैं, आप बस यूज़ करते जाइए फीचर्स को, ठीक है। चलिए अगले Index की तरफ बढ़ते हैं। Environment performance Index 2022, environment performance Index, और इंडिया ने इसमें लास्ट रैंक हासिल किया है, राइट। सो, uh, देखते हैं एनवायरनमेंट परफॉर्मेंस Index क्या है और किन पैरामीटर्स पे हम खरे नहीं उतर पा रहे हैं। इसको पब्लिश किया है Yale Center for Environmental Law and Columbia University ने मिलकर के। डेनमार्क ने टॉप किया है एनवायरनमेंट परफॉर्मेंस Index. आप जितने भी एनवायरनमेंट फ्रेंडली पॉलिसीज़ लेकर के आते हैं, आपके सस्टेनेबल गोल्स जो एनवायरनमेंट रिलेटेड है आप कितना अच्छा उनको पूरा कर पा रहे हो, कार्बन फुटप्रिंट्स कितने कम आप, अ, you know issue कर रहे हो, एंड, uh, बायोडाइवर्सिटी, uh, प्रोटेक्शन कैसा है, स्पीशीज़ प्रोटेक्शन कैसा है, ये सारे पैरामीटर्स इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। सो, डेनमार्क ने टॉप किया है। 180 कंट्रीज़ की ये स्टडी थी जिसमें इंडिया का रैंक क्या है, 180 ही है। एंड, uh, कौन कौन से की पैरामीटर्स थे एक बार देख लीजिए। बायोडाइवर्सिटी, प्रोटेक्टेड एरियाज आपके कैसे हैं, then, uh, species protection, air quality कैसी है, ecosystem vitality, climate related policy कैसी है। सो ये जितने भी पैरामीटर्स आप यहाँ देख रहे हैं एक बार ज़रूर इन पे आप ध्यान दे देंगे, राइट। अब जब भी आप इंडिया की कोई, अ, वर्ल्ड ranking में बात करते हो, थोड़ा सा आइडिया अपने नेबर्स की ranking का भी लेना ज़रूरी है। जब भी अगर आप आंसर राइटिंग करेंगे, आप ऐसा एग्जाम, अ, अटेम्प्ट कर रहे हो जिसमें आंसर राइटिंग इंपॉर्टेंट है, तो ये आपको एक्स्ट्रा मार्क्स, मार्क्स फेच करवा सकते हैं, बिकॉज कंपेरेटिव स्टडी या आपकी, अ, कंट्री की प्लेसिंग विज अ वी नेबर्स आप बता सकते हो। वन डे एग्जामिनेशन के हिसाब से इंडिया का रैंक और टॉप कंट्री कौन सी है ये काफ़ी होगा। सो नेबरहुड की अगर हम बात करें, इंडिया यहाँ है 180 पे, राइट। इसके ऊपर है बांग्लादेश, ऊपर है पाकिस्तान, ऊपर है Nepal, then China, Sri Lanka and Afghanistan. तो ये है बाकी सारे हमारे नेबर्स की performance on environmental protection, uh, performance Index. So environment performance Index समझ में आ गया। सबसे लास्ट पे 180 countries, we are standing at 180, so we need to improve a lot in this area.
फर्दर देखिए, डेनमार्क ने टॉप किया था। टॉप थ्री देख लीजिए, डेनमार्क, यूके एंड फिनलैंड, और इंडिया, उसके ऊपर म्यांमार और वियतनाम। ना हमारा जो एनवायरनमेंट परफॉर्मेंस Index का परफॉर्मेंस है, हमारा जो ranking है वो काफ़ी डिटीरियोरेट हुआ है, यानी गिरा है पिछले साल के मुकाबले, because पिछले साल हम 168 पे आए थे और इस बार हम बिल्कुल बॉटम पे पहुंच गए हैं। अगर ईपीआई की बात की जाए, एनवायरनमेंट परफॉर्मेंस Index की, तो 2002 से शुरुआत हुई थी और एनवायरमेंटल सस्टेनेबिलिटी आपकी कंट्री में कैसी है उसको ये चेक करता है, राइट। और हाँ, अभी तक की जो भी परफॉर्मेंस है उसके हिसाब से देखें तो सिर्फ कुछ हैंडफुल ऑफ कंट्रीज़ ही हैं जैसे कि डेनमार्क, यूके, जो कि नेट ज़ीरो एमिशन जो गोल है 2050 का कि 2050 तक नेट ज़ीरो एमिशंस पे पहुंचना है, तो वो सिर्फ दो कंट्रीज़ पूरे करते हुए दिख रहे हैं, बाकी सबकी हालत अभी नहीं लग रही है इस परफॉर्मेंस के हिसाब से कि वो ये पूरा कर पाएंगे। ओके, और एक और इंडिकेटर सामने आया है इस रिपोर्ट से कि China, India, US and Russia, ये चार देश मिलकर के ही अकेले पूरी दुनिया का 50% global green house gas emission कर रहे होंगे 2050 तक, अगर ऐसा जो ट्रेंड है जो अभी परफॉर्मेंस का वो कंटिन्यू होता रहा। So we need to buckle up in this area. Environment से रिलेटेड अगली रिपोर्ट पे देखते हैं, state of world's forest 2022। Forest related report है जो कि किसने इशू की है? It has been issued by FAO, that is Food and Agricultural Organization, United Nation की है, और इनका एक फ्लैगशिप पब्लिकेशन है, यानी आता ही आता है और बहुत इंपॉर्टेंट पब्लिकेशन है। नाम है सोफो बोल सकते हो आप इसको, state of world's forest. So इस uh, 2022 के एडिशन के हिसाब से पूरी दुनिया में हमने 420 मिलियन हेक्टेयर्स यानी कि अप्रॉक्सीमेटली 10.3% टोटल फॉरेस्ट एरिया को लूज़ किया है। तो आप ये मिलियन हेक्टेयर्स नहीं भी याद कर पाएँ तो ये ज़रूर याद रखिएगा। और ये कितने ड्यूरेशन में हमने लूज़ किया है? एक साल में, पाँच साल में नहीं, तीस सालों के अंदर, थर्टी ईयर्स। तो लास्ट थर्टी ईयर्स में हमने approximately ten percent of the forest area को लूज़ किया है as per this report globally, right. और अगर हम पूरे अर्थ के जोग्राफिकल एरिया की बात करें तो कितना परसेंटेज फॉरेस्ट कवर होता है? It is approximately thirty one percent of the entire geographical area जो कि फॉरेस्ट कवरेज है। Over the years rate of deforestation decline हुआ है, यानी पेड़ काटे जाने का जो पूरा एक सिलसिला चल रहा था उसमें तो गिरावट देखी गई है, एंड स्टिल दस मिलियन हेक्टेयर फॉरेस्ट हर साल 2015 से 20 के बीच में लूज हुए हैं।
नाउ जब भी फॉरेस्ट, अ, की हम बात करते हैं तो फॉरेस्ट और इंसान के इंटरेक्शन की वजह से काफ़ी सारी जूनोसिस या जूनोटिक डिजीज़ेस भी देखने को मिलती हैं। ह्यूमंस और एनिमल्स का जितना इंटरेक्शन होगा तो उनकी डिजीज़ेस हमारे अंदर आएंगी, राइट। तो थोड़ा उस एरिया से देख लेते हैं। सोफो 2022 के हिसाब से 30% जो नई डिजीज़ेस देखी जा रही हैं 1960 के बाद से, उसका एट्रीब्यूशन डिफॉरेस्ट और लैंड यूज़ चेंज जो हुआ है, हम जिस तरह से लैंड को इस्तेमाल करना शुरू कर रहे हैं उसकी वजह से देखने को मिला है। और India China, India and China की अगर हम बात करें, बिगेस्ट हॉटस्पॉट बनेंगे ये या बन रहे हैं in terms of new zoonotic viral diseases. तो नई नई तरह की जो वायरल डिजीजेस आ रही हैं उसके अंदर इंडिया और चाइना के ऊपर स्पेशली ये प्रेशर देखने को मिलेगा, क्योंकि ह्यूमन और वाइल्ड लाइफ इंटरेक्शंस जो हैं वो बढ़ रहे हैं इन दोनों ही कंट्रीज़ के अंदर। जूनोसिस या जूनोटिक डिजीज़ क्या होती हैं, जो कि human to, uh, sorry animal to, uh, human transfer होता है because of close interaction between them. Now moving over to the next report. So REN 21 Renewable Energy Installations Renewables 2022 Global Status Report के हिसाब से, REN 21 2022 report के हिसाब से इंडिया का थर्ड रैंक है रिन्यूएबल एनर्जी इंस्टॉलेशंस में। रिन्यूएबल एनर्जी जैसे कि सोलर एनर्जी हो गई, हाइड्रो एनर्जी हो गई, तो उनके इंस्टॉलेशन में हम दुनिया में तीसरे नंबर पे रहे इस पूरे साल में। सबसे टॉप पे चाइना रहा, फिर यूएस रहा। सो इंडिया ने total renewable power capacity additions कितने किए 2021 में? हमने 15.4 गीगावाट के रिन्यूएबल पावर एडिशंस किए, यानी पहले जितना भी था हमने उसमें 15.4 गीगावाट और ऐड किया है पिछले साल। टॉप परफॉर्मर चाइना और यूएस रहे। इंडिया ने हाइड्रो पावर कैपेसिटी कितनी इंस्टॉल की है? सो 843 मेगावाट हमने हाइड्रो पावर कैपेसिटी भी इंस्टॉल की। अब इससे हमारी टोटल हाइड्रो पावर कैपेसिटी पहुंच गई है 45 अप्रॉक्सीमेटली गीगावाट। इंडिया अगर हम सोलर पीवी यानी फोटोवोल्टिक कैपेसिटी की बात करें तो सेकंड लार्जेस्ट मार्केट है इसका और, अ, एशिया के अंदर, ठीक है, वर्ल्ड में नहीं एशिया में। और फर्स्ट टाइम हम जर्मनी से भी आगे बढ़ गए हैं टोटल इंस्टॉलेशंस में। तो हमारे टोटल सोलर फोटोवोल्टिक इंस्टॉलेशंस कितने हो गए? 60 gigawatts, and that is a good step towards renewable energy installations. So renewable energy की दुनिया में हम अच्छा काम कर रहे हैं, we are among the top players in the market. What is the rank of India in Sustainable Development Report 2021 list? Sustainable Development Report, Sustainable Development Goals हैं यूएन के और, अ, 17 टोटल 17 सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स हैं और उसके ऊपर इंडिया का परफॉर्मेंस कहाँ है ओवर अदर कंट्रीज, एक बार वो देख लेते हैं। हम वन ट्वेंटियथ रैंक पे हैं।
We are standing one twentieth. Okay, so ये जो, अ, रिपोर्ट है सस्टेनेबल डेवलपमेंट रिपोर्ट, ये कंट्री की टोटल प्रोग्रेस देखते हैं कि 17 जो एस डी जीज़ हैं, सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स हैं, जो कि यूएन जनरल असेंबली ने कब अडॉप्ट किए थे, सितंबर 2015 में अडॉप्ट किए थे। इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा। As a part of 2030 agenda. So 2030 के एजेंडा हमने लेकर के चला था और 2015 में सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स लिए गए थे। इंडिया, अ, उनकी तरफ बढ़ रहा है लाइक मैनी अदर नेशंस, पर हमारा रैंक कितना है, one two zero, one two zero. Hundred में से हमारा स्कोर 60.07 है। लास्ट ईयर हमारा रैंक 117 था, यानी 3 रैंक का हमने डिप देखा है। टॉप कंट्रीज जो कि एसडीजी की तरफ अच्छे से मूव कर रही हैं, Finland, Sweden, Denmark, Germany and Belgium. Okay, अच्छा, अगर आप बोले मैम ये सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स क्या हैं, तो again refer to this picture, you will get to know. No poverty, zero hunger, good health, quality education, gender equality, clean water sanitation, affordable clean energy, decent work, economic growth. तो इस तरह से टोटल 17 सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स लिए और हर एक का एक टारगेट ईयर लिया गया है, राइट। अ, तो उसके हिसाब से जितने भी यूएन नेशंस है उसकी तरफ काम कर रहे हैं। नेक्स्ट हम आते हैं, what is the rank of India in United Nations World Happiness Report for the year 2022। So World Happiness Report 2022 में इंडिया का क्या रैंक रहा? हमारा रैंक रहा 136 आउट ऑफ 146 कंट्रीज। हम बोलते हैं ऐसे तो 32 ही दिखाना, लेकिन यहाँ आप 36 ही दिखाने का याद रख सकते हो कि आपने 36 ही दिखाई है, आप इतने हैप्पी हैं। और आगे 1 ऑफ कोर्स लगा दीजिए, बिकॉज 146 कंट्रीज में से 36 रैंक पे तो हम नहीं हैं, 136 रैंक पे हैं, है ना। और, अ, ये बेसिकली सर्वे बेस्ड रिजल्ट है, अ, कि वहाँ के, अ, किसी भी कंट्री के नेशनल से बात की गई, सर्वे किया गया और बहुत सारे पैरामीटर्स पे उनसे क्वेश्चन पूछ के और फिर इस रिजल्ट पे पहुंचा जाता है। तो 2021 में इंडिया का रैंक 139 था, थोड़ी सी हैप्पीनेस बढ़ गई है, 136 है। फिनलैंड ने टॉप किया है fifth consecutive year, Finland, right. Finland, Denmark, इनके रैंक काफ़ी सारे पैरामीटर्स पे अच्छे ही आते हैं, ओवर द ईयर्स हम देख ही रहे हैं। सो फिनलैंड ध्यान रखेंगे आप। अफगानिस्तान अनहैप्पीएस्ट कंट्री है। वर्ल्ड हैप्पीनेस रिपोर्ट जो है वो United Nation Sustainable Development Solution Network निकालता आ रहा है 2022 से, और इस बार ये 10th एडिशन था, डेकेडल एनिवर्सरी है इसकी, है ना। सो ये देख लीजिए, फिनलैंड, डेनमार्क, आइसलैंड सबसे हैप्पी कंट्रीज हैं। अफगानिस्तान 146 नंबर पे, इंडिया 136 नंबर पे। Next, What was the rank of India in terms of largest importer of arms during 2017-21 as per the new report by SIPRI? 2017 से 21 के बीच में लार्जेस्ट इंपोर्टर ऑफ आर्म्स यानी कि आयात हथियारों का करने वाला, अ, कौन सा देश है या इंडिया का उसमें क्या रैंक है? तो आंसर इज हम फर्स्ट हैं। 2017 से 21 के बीच में हमने सबसे ज़्यादा इंपोर्ट किए हैं आर्म्स को, राइट। और ये रिपोर्ट किसने इशू की है? सिप्री ने की है। SIPRI is what? Stockholm International Peace Research Institute. उन्होंने अपनी लेटेस्ट रिपोर्ट जारी की जिसका नाम है trends in international arms transfer 2021। So India topped it. So largest arms importer, हम अकेले नहीं हैं इस पोजीशन पे, दो कंट्रीज हैं जो जिन्होंने टॉप किया है, India and Saudi Arabia. Saudi Arabia, okay. दोनों कंट्री ने पूरी ग्लोबल जो आर्म्स का सेल खरीद और बिक्री हुई थी उसका 11% इन दो देशों ने मिलकर के अकेले किया है। और आ, इंडिया के मेजर डिफेंस इंपोर्ट्स कहाँ से आए? तीन देश इसमें प्रोमिनेंट रहे, इंपॉर्टेंट है ध्यान रखिएगा। रशिया से 46% हमारे आर्म्स के इंपोर्ट रहे, फ्रांस से 27% और यूएसए से 12%। ठीक है, तो अधिकतर हमारे आर्म्स अम्यूनिशन रशिया, फ्रांस और यूएस से देखने को मिले। अगर हम बात करें कि पूरी दुनिया में सबसे ज़्यादा एक्स, बड़ा एक्सपोर्टर कौन रहा आर्म्स का, तो वो यूएसए रहा एंड 39% शेयर अकेले जो सेल्स थे उसका यूएस ने दिखाया है। अब फाइव लार्जेस्ट आर्म्स इंपोर्टर की आप बात देख लीजिए, India and Saudi Arabia top पे हैं ही, उसके अलावा इजिप्ट, ऑस्ट्रेलिया, चाइना। और एक्सपोर्टर्स की बात करें तो यूएस टॉप पे है ही, फिर Russia, France, China and Germany, right. So that will give you a good picture of arms import and exports. India का रैंक इंपोर्ट में first. What was the rank of Indian Air Force in the World Air Powers Ranking 2022? जब हम डिफेंस रिलेटेड न्यूज़ कर रहे थे तो भी हमने ये कवर किया था, बट यहाँ भी एक बार देख लेते हैं कि इंडियन एयर फोर्स का वर्ल्ड एयर पावर्स 2022 में वर्ल्ड एयर पावर्स की रिपोर्ट जारी हुई, जिसमें अलग अलग देशों की जो डिफेंस सिस्टम्स हैं उनकी ranking की गई। तो सिर्फ अगर एयर पावर्स की यानी एयर फोर्सेस की बात करें तो इंडिया की एयरफोर्स कौन से नंबर पे है वर्ल्ड में? थर्ड रैंक पे है। कौन से रैंक पे है? थर्ड रैंक पे है। इसमें टॉप किया है यूएस ने और सेकंड आई है Russian air force. Okay, then total fighting strength हमारी जो है उसके बेसिस पे इसको जज किया गया है और ये रिपोर्ट रिलीज किसने की? World Directory of Modern Military Aircraft ने। एंड इंडियन एयरफोर्स का ट्रिविया देख लीजिए, एट्थ अक्टूबर 1932 को इसको इस्टेब्लिश किया गया था। और हमारी इंडियन एयरफोर्स अब देखिए वर्ल्ड में third most powerful air force है, which is a which is a very good news, right. US और रशिया के बाद हम ही आते हैं, यानी हमने चाइना को, फ्रांस को, इसराइल को एयरफोर्स स्ट्रेंथ में पीछे छोड़ दिया है। नेक्स्ट न्यूज़, अब हम चलते हैं स्टार्टअप की दुनिया वाली रैंकिंग्स की तरफ। What is the rank of Bengaluru in Global Startup Ecosystem Ranking released by Glo- uh, Startup Genome? Startup Genome ने एक ranking इशू की जिसका नाम है Global Startup Ecosystem Ranking। ये बेसिकली सिटी लेवल पे दी जाती है, हर एक कंट्रीज़ के अलग अलग सिटीज़ के बेसिस पे ranking दी जाएगी। तो इंडिया की तरफ से कौन से सिटी ने इसमें टॉप किया है आप ऐसे भी देख सकते हो, नहीं तो आपको सिटी का नाम दे दिया गया है बेंगलुरु। बेंगलुरु का क्या रैंक रहा इस रिपोर्ट के अंदर? The rank is two two, Bengaluru two two, ऊ का साउंड आ रहा है टू टू बेंगलुरु, तो 22, uh, रैंक रहा बेंगलुरु का। हम पिछले साल से एक नंबर अप मूव किए हैं ग्लोबल स्टार्टअप इकोसिस्टम ranking में। सो, हमारा स्टार्टअप इकोसिस्टम यानी कि, अ, टेक स्टार्टअप हुआ या स्टार्टअप्स के लिए कितना इंफ्रा और सिस्टम्स प्रोवाइड किए जाते हैं उसके बेसिस पे बेंगलुरु ट्वेंटी सेकेंड नंबर पे है। टेक इकोसिस्टम की वैल्यू हमारी कितनी है, 105 बिलियन डॉलर्स की, जो कि सिंगापुर टोक्यो से भी ऊंची है, राइट। और अगर हम बात करें affordable talent in global startup ecosystem report, affordable talent, तो सबसे ज़्यादा अफोर्डेबल टैलेंट कहाँ पे देखने को मिलता है? पूरे एशिया में टॉप किया है केरला ने। Kerala, Kerala has been ranked first in Asia in affordable talent in global startup ecosystem. कहीं भी स्टार्टअप हो और हमें अफोर्डेबल टैलेंट की ranking देखनी है तो Kerala has topped. And, uh, world level पे ये तो एशिया में टॉप किया है, वर्ल्ड लेवल पे फोर्थ ranking आई है, ठीक है। और ये जो, uh, स्टार्टअप जीनोम की जो रिपोर्ट है ये 2012 से रिलीज़ हो रही है। तो बेसिकली सिटी लेवल पे रिपोर्ट इशू होती है और इंडिया से बेंगलुरु जो है वो ट्वेंटी सेकेंड रैंक लेकर के आई है ग्लोबल स्टार्टअप इकोसिस्टम में, और सबसे ज़्यादा अफोर्डेबल टैलेंट की हम बात करें तो केरला ने एशिया में टॉप किया है। ये आप पिक्चर में और इसको बेहतर देख सकते हैं, राइजिंग स्टार्टअप इकोसिस्टम। तो एक तो बेंगलुरु है ट्वेंटी सेकेंड प्लेस पे, फिर दिल्ली की अगर हम बात करें तो 11 प्लेसेस राइज करके दिल्ली 26 नंबर पे है। टॉप ग्लोबल सिटीज़ की हम बात करें, सिलिकॉन वैली टॉप पे है, New York city and London second number पे है। देन दोनों ने ज्वाइन किया है और इसलिए थर्ड ranking नहीं दी गई। फिर बोस्टन, बीजिंग, सियोल, इस तरह से आप देख लीजिए। एंड, uh, बेंगलुरु की अगर हम बात करें tech venture capital investment first 5 months of the year, तो उसमें भी हम फिफ्थ रैंक पे हैं। So again picture has a lot to tell you, do not overlook it. Next question is, which country has topped 2022 Global Digital Skills Index published by Salesforce? Salesforce ने पब्लिश की है हाल ही में एक रिपोर्ट या Index जिसका नाम है 2022 ग्लोबल डिजिटल स्किल्स, कि पूरे दुनिया में डिजिटल स्किल्स कौन सी कंट्री के पास कितनी। अगेन एक सर्वे बेस्ड Index है जो कि वहीं के लोगों से पूछा गया कि आप फ्यूचर रेडी कितना हो डिजिटल स्किल्स में, और उसमें 19 कंट्री में से इंडिया टॉप पर रहा है। So, uh, it is based on a survey of around 23,000 workers around 19 countries about digital skills, जिसमें इंक्लूड किया गया कि आपका फ्यूचर ऑफ वर्क कैसा है, जॉब रेडीनेस कितनी है, कंटिन्यूस लर्निंग किस तरह से आप लोगों की चल रही है। और इंडिया का स्कोर 100 में से 63 रहा और हम टॉप किए, अ, 19 कंट्रीज़ में, ठीक है। और एवरेज जो स्कोर आया ग्लोबल डिजिटल रेडीनेस का वो 33 था और हमारा कितना रहा, 63 रहा।
नेक्स्ट हम आते हैं ग्लोबल स्किल्स रिपोर्ट 2022। नाम थोड़ा ध्यान रखेंगे, ठीक है, बिकॉज नाम और किसने इशू की है, अभी हमने ग्लोबल डिजिटल स्किल रेडीनेस वाला देखा था, अब हम बात करें ग्लोबल स्किल रिपोर्ट 2022 जो कि कोर्सेरा ने पब्लिश किया है, ठीक है, ग्लोबल स्किल्स। सो हमारे स्किल्स कितने कॉम्पिटिटिव हैं वर्ल्ड लेवल पे, उसकी हम बात करेंगे। इंडिया का रैंक रहा 68। सो 68 कंट्रीज़ में, अ, 68 रैंक इंडिया का रहा और कोर्सेरा ने इसको पब्लिश किया है। ओवरऑल स्किल प्रोफिशिएंसी जो है हमारी 4 प्लेसेस डिप की है, यानी स्लिप की है, वाइल टेक्नोलॉजी प्रोफिशिएंसी लेवल जो है हमारा वो इंक्रीज हुआ है। अब ये चीज़ थोड़ा ध्यान दीजिएगा जब हम बात करते हैं स्किल इंप्रूवमेंट की। सो, हमारा स्किल वर्ल्ड लेवल पे कौन से नंबर पे आता है, हमारी स्किल प्रोफिशिएंसी कौन से नंबर, नंबर पे आती है, 68 नंबर पे आती है। अब उसमें भी अलग-अलग पैरामीटर्स हैं। सो, जब हम बात करते हैं टेक्नोलॉजी प्रोफिशिएंसी की, तो हम टेक्नोलॉजी को लेकर के कितने प्रोफिशिएंट हैं, हमारी प्रोफिशिएंसी इंप्रूव हुई है। लेकिन हम बात करते हैं ओवरऑल स्किल प्रोफिशिएंसी की, जिसमें टेक्नोलॉजी भी आ जाती है, डिजिटल भी आ जाता है, लर्निंग भी आ जाता है, एटसेट्रा एटसेट्रा, सारे पैरामीटर्स देखें तो हम स्लिप हुए हैं, ठीक है। एशियन कंट्रीज़ की अगर हम बात करें तो इंडिया नाइनटीन्थ पोजीशन पे है इन एशिया। इंडियन स्टेट्स में वेस्ट बंगाल ने लीड किया है in terms of skill proficiency. तो आपने स्किल्स, अ, को लेकर के, आप कौशल को लेकर के, आ, अम, आपकी स्किल्स को लेकर कितने प्रोफिशिएंट हो, उसमें वेस्ट बंगाल ने टॉप किया है। वर्ल्ड लेवल पे जहाँ हम 68 पे हैं, टॉप 3 कंट्रीज़ कौन सी हैं, स्विट्जरलैंड, डेनमार्क, इंडोनेशिया। अब ये देखिएगा कि, अ, डेटा कहाँ और कैसे कलेक्ट हुआ है। सो 100 मिलियन कोर्सेरा यूज़र्स ने 100 कंट्री से भी ज़्यादा को, अ, के बेस का डेटा, अ, दिया है और उसके बेसिस पे ये सारी चीज़ें देखी गई हैं। मेन 3 डायनेमिक्स को इसमें स्टडी किया है। इन डिमांड स्किल एरियाज जो थे बिजनेस, टेक्नोलॉजी और डेटा साइंसेस में, तो यहाँ पे आपकी स्किल्स को बेसिकली चेक किया गया है और India has ranked 68th। I am trying to make you understand, uh, the entire scenario, ताकि सिर्फ रैंक तक मैं फोकस होकर के नहीं रह रही हूँ। एक बार आप पूरा सिस्टम समझ लें कि है क्या ये चीज़, कहना क्या चाहती है और इसमें इंडिया अच्छी हुई है या ओवर द ईयर्स नीचे जा रही है, तो थोड़ा आपको, अ, कंपेरेटिव एनालिसिस मिलेगा। तो सिर्फ वन डे एग्जाम की बात है तो आप सिर्फ इतना देख लीजिए, ये Index है, ये इंडिया का रैंक है, ये टॉप कंट्री है, बात खत्म। लेकिन अगर आप आंसर राइटिंग भी करेंगे तो आपको थोड़ा आसपास का फ्रेम भी पता होना चाहिए। तो I am giving you complete info. One day exam में भी ना थोड़ा अगर आपको बैकग्राउंड पता होता है तो मेन इन्फॉर्मेशन रिटेन रखना, याद करना थोड़ा सिंपल हो जाता है। चलिए नेक्स्ट Index की तरफ मूव करते हैं, वर्ल्ड कंपेटिटिव Index 2022। इंडिया कितना कॉम्पिटिटिव है दूसरे कंट्रीज़ के मुकाबले, तो हमारा रैंक कितना है, 37।
37। मैम की एज 37, so ma'am is competitive with herself कि पिछले समय से अब आप, अ, इम्प्रूव हो रहे हो या नहीं हो रहे हो, ऐसे करके आप याद रख सकते हो। सैंतीसवां रैंक है इंडिया का। ओके, और ये किसने निकाला है? I M D, Institute for Management Development, World Competitiveness Index issue करता है। इंडिया ने शार्पेस्ट राइज दिखाया है एशियन इकोनॉमीज में, इतना ग्रोथ पिछले साल से और किसी कंट्री ने नहीं दिखाया। एशियन कंट्रीज ने फोर्टी थर्ड से हम थर्टी सेवेंथ रैंक पे मूव किए हैं। Top 3 again Denmark, Switzerland, Singapore. Denmark again आपको इसमें देखने को मिलेगा। सो डेनमार्क, स्विट्जरलैंड, सिंगापुर ये टॉप 3 कंट्रीज रहे। और एशियन इकोनॉमीज की बात करें तो Singapore, Hong Kong, Taiwan, China, Australia, इन्होंने अच्छा परफॉर्मेंस दिया है। Which Indian company has become top ranked Indian company in Forbes Global 2000 list of public companies worldwide? 2022 में पब्लिक कंपनीज की दुनिया में Forbes Global 2000 list में कौन सी इंडियन कंपनीज हैं जो कि टॉप रैंक इंडियन कंपनीज में शुमार हुई है? Answer is Reliance Industry. So top ranked Indian company किसको बनाया गया है फोर्ब्स ग्लोबल 2000 लिस्ट में? रिलायंस इंडस्ट्रीज को फिफ्टी थर्ड रैंक ग्लोबली मिला है, लेकिन इंडिया से टॉप पे रही है। और मुकेश अंबानी जो हैं वो दो स्पॉट भी ऊपर चले गए हैं, 53 नंबर पे आ गए हैं। अ, इसी के साथ साथ जैसे रिलायंस इंडस्ट्रीज़ ऊपर आया उसी तरह से मुकेश अंबानी की ranking भी ऊपर आ गई। सो, जो फोर्ब्स ग्लोबल 2000 है वो रैंक करता है largest companies in the world को चार मैट्रिक्स यानी चार पैरामीटर्स पे, sales, profit, assets and market value, और इसमें रिलायंस इंडस्ट्री फिफ्टी थर्ड नंबर पे आई है। और इंडिया से बाकी कंपनीज की बात करें तो एस बी आई 105 पे, H D F C bank 153 पे, आई सी आई सी आई बैंक दो हज़ार, अ, दो सौ चार, two thousand, two hundred and four इसका रैंक रहा। ग्लोबली कौन सी कंपनी है जिसने टॉप किया है? So answer is Berkshire Hathaway. Berkshire Hathaway number 1 spot रहा फॉर द फर्स्ट टाइम जब से कि फोर्ब्स ने पब्लिशिंग स्टार्ट की है। और इसने किसको डिथ्रोन किया है? चाइना की Industrial and Commercial Bank of China को। सो, पहली बार बर्कशायर हैथवे को फर्स्ट पोजीशन मिली है फोर्ब्स की सबसे, अ, टॉप कंपनी के तौर पे फोर्ब्स 2000 लिस्ट में। What is the rank of India in Global House Price Index quarter 1 2022? अब देखिएगा यहाँ पे, अ, नाइट फ्रैंक की ये रिपोर्ट है, नाइट फ्रैंक इशू करता है कि रिपोर्ट का नाम क्या है? ग्लोबल हाउस प्राइस Index. आपके जो हाउस है, जो प्रॉपर्टीज़ हैं, उनके प्राइसेस ग्लोबली कहाँ लाए करते हैं। ये क्वार्टर बेस्ड रिपोर्ट है, तो 2022 के फर्स्ट क्वार्टर की ये रिपोर्ट है। अगर आप ये वीडियो कभी फ्यूचर में देखेंगे तो क्वार्टर चेक कर लीजिएगा, उस समय कौन सा क्वार्टर चल रहा है और उसकी रिपोर्ट के हिसाब से रैंक वेरी कर सकता है। ओके, सो अगर हम 2022 के फर्स्ट क्वार्टर की बात करें तो फोर्टी एट्थ रैंक इंडिया का रहा in terms of global house price index. हमारे हाउस प्रॉपर्टीज़ का प्राइस कितना, अ, है उसके हिसाब से हमारा रैंक 48 है।
ये ट्रैक करता है movement in mainstream residential prices. Residential जो रिहायशी इलाके होते हैं उनके प्राइसेस 56 कंट्रीज में से and territories using official statistics. तो हमारा 56 कंट्रीज में से 48 रैंक रहा। और हाउस uh, प्राइसेस जो हैं ऑन एन एवरेज 10.2% की बढ़ोतरी दिखा रहे थे पिछले uh, अगर हम बात करें इन वन ईयर, यानी कि आप क्वार्टर वन 2022 से क्वार्टर वन क्वार्टर वन 2021 से क्वार्टर वन 2022 का अगर आप कंपैरिजन करें, यानी पिछले एक साल का कंपैरिजन करें, तो कितना इजाफा देखा गया रेसिडेंशियल प्राइसेस प्रॉपर्टीज़ का? 10% ऑन एन एवरेज। ठीक है, कंट्री जिसमें highest rate of annual price growth देखी गई, यानी पिछले साल इसी क्वार्टर के मुकाबले इस साल इस क्वार्टर में कितना प्राइस जंप हुआ है, तो सबसे ज़्यादा टर्की के अंदर ये इजाफा देखा गया। रेसिडेंशियल प्राइसेस का जंप टर्की में सबसे ज़्यादा रहा। Okay, so India is on 48। चार का आठ, चार का आठ, चार का आठ कर सकते हो। Next question, what is the rank of India in 2022 International Intellectual Property Index? International Intellectual Property Index IIP के अंदर इंडिया का रैंक क्या है? 43। 43 out of 55। Intellectual property क्या होती है? ट्रेडमार्क्स हो गए, कॉपीराइट्स हो गए, है ना, ये इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी होती है। ये जो Index है किसने रिलीज़ किया? Global Innovation Policy Centre of US Chamber of Commerce. Top किसने किया? Intellectual property safeguard, intellectual property यानी आपके जो कॉपीराइट्स हैं, पेटेंट्स हैं, इनको आप कितना सेफगार्ड कर सकते हो, आपकी पॉलिसीज़ कैसी हैं, है ना, आपका कंटेंट या फिर आपका आपका जो भी डेटा है उसकी सेफगार्डिंग कैसी है, एटसेट्रा। सो यूएस ने टॉप किया है इस ranking में। टॉप फाइव कंट्रीज़ हैं US, UK, Germany, Sweden, France. India का रैंक क्या रहा? इंडिया का रैंक रहा 43। ओके, नेक्स्ट चले। जब भी आपको रैंक याद करना है ना तो उसके आसपास एज वाला किसी व्यक्ति को जानते हो तो आप ले सकते हो। फोनेटिक अगर आपने सीखा था मुझसे तो आप कर सकते हो। फोर थ्री फोर के लिए एक लेटर होता है, थ्री के लिए एक लेटर होता है, मिला के एक वर्ड आप बना सकते हो, राइट। नहीं तो रिपीट मेथड से आप सीधे भी याद रख सकते हो। W E F World Economic Forum Travel and Tourism Development Index 2021, W E F के ट्रैवल एंड टूरिज्म Index 2021 में इंडिया का रैंक क्या रहा? 54, 54। एक थोड़ा सा सिखाई देती हूँ, देखो फाइव ऐसे बनाते हैं ना, इसका ये वाला पोर्शन अलग ले लो, ये एल बन गया। ओके, ये जो फोर है, फोर को हम चार, फोर र का साउंड बहुत आ रहा है तो फाइव से एल और चार से आर ले सकते हो। अब एल आर से कोई भी एक लेटर बना लो, जैसे लारा बना लिया, लारा दत्ता हो सकता है, ब्रायन लारा हो सकता है। तो ये आपने एक तरह से क्या किया, इस 54 को पिक्चरफुल कर दिया। इस मेथड को बोलते हैं फोनेटिक मेथड, राइट। एक बार की मेहनत होती है, फोनेटिक सीखने की, बाकी आपके लिए चीज़ें बहुत सिंपल है। तो 54 मेरे लिए 54 नहीं होता, 54 मेरे लिए लारा है ना, ब्रायन लारा की इमेज मेरे दिमाग में आ जाती है। तो अब मैंने क्या करना है, ट्रैवल एंड टूरिज्म डेवलपमेंट को ब्रायन लारा से जोड़ देना है कि Brian Lara travel and tourism में लगे हुए हैं, तो बस 54 मुझे याद रहेगा। ये फोनेटिक की ब्यूटी है, बट, uh, अभी मैंने सिखाई नहीं है बहुत ज़्यादा एक्सटेंसिवली, तो आप 54 सीधे सीधे याद रखेंगे। सो डब्ल्यू ई एफ यानी वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम ने travel and tourism development index release किया 117 कंट्रीज़ का, और इंडिया का रैंक उसमें से क्या रहा, 54 रहा। थीम क्या थी, rebuilding sustainable and resilient future, because travel tourism वापस से रिवाइव हो रहा था इस समय। Top 10 countries Japan, US, Spain, France, Germany, Switzerland, Australia, UK, Italy, Singapore and Italy. India ने टॉप स्कोर किया है साउथ एशिया के अंदर और and has placed at 54th, fall by 8 rankings. So 8 ranking हम नीचे गए हैं, लेकिन स्टिल हम साउथ एशिया में टॉप स्कोरर रहे हैं और ग्लोबली हम 54 रैंक पे हैं। नेक्स्ट हम आते हैं CPI, that is corruption perception index 2021। Corruption perception यानी कि आपकी सरकार या आपकी गवर्नेंस कितनी करप्ट मानी जाती है, परसीव की जाती है। ओके, अगेन बहुत सारे पैरामीटर्स के ऊपर देखा जाता है इसको। So ranking measures how corrupt each country's public sector, government, public sector on the whole is perceived to be. Perceive करना यानी आपका ऐसा मानना है, राइट। सो ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल इसको निकालता है और इंडिया की रैंक एटी फिफ्थ रही आउट ऑफ 180 कंट्रीज, 180 कंट्रीज में से हम एटी फिफ्थ रैंक पे रहे, यानी इतने करप्ट हम हैं। तो मेरा बर्थ ईयर 85, हर बार याद कराती हूँ तो एटलीस्ट एक चीज़ तो याद रहेगी। तो 85 ऋचा मैम आई और भाई लो इंडिया करप्ट स्टार्ट हो गया, ये करप्ट इंसान आ गई हैं, ऐसे याद रख लीजिए, कोई प्रॉब्लम नहीं है। सो, uh, टॉप 3 कंट्रीज ने जॉइंटली टॉप किया, डेनमार्क, फिनलैंड एंड न्यूजीलैंड ने। जो ये रिजल्ट है वो स्केल ऑफ 0 टू 100 पे दिया जाता है। अगर आपका स्कोर जितना ज़्यादा आएगा उतने ही आप क्लीन हो, यानी ज़्यादा करप्ट नहीं हो, और जितना कम आएगा उतना ही हाईली करप्ट है। So India corruption perception index में मेरा बर्थ है 85, 85 रैंक पे। नेक्स्ट हम आते हैं according to Freedom in the World 2022 report release by Freedom House to assess the political rights and civil liberties of a country, India has been placed under which category of freedom. समझिएगा, किसी भी देश, किसी देश के राजनीतिक अधिकारों और नागरिक स्वतंत्रता का आकलन करने के लिए कि आपकी सिविल राइट्स एंड लिबर्टीज़ आपके पास कितनी हैं, आप कितना उनका यूज़ कर सकते हो, फ्रीडम हाउस ने एक रिपोर्ट जारी की है फ्रीडम इन द वर्ल्ड 2022, और भारत को स्वतंत्रता की श्रेणी में कहाँ रखा गया कि हम कितने फ्री हैं, सो हमें रखा गया है पार्टली फ्री।
So we as per this report are partly free. हम पूरे फ्री नहीं हैं, हमारी जो पॉलिटिकल राइट्स और सिविल लिबर्टीज़ हैं पूरी तरह से हम उनका इस्तेमाल नहीं कर पा रहे हैं। So the report is published every year since 1973 to assess political civil rights. Okay, India का स्कोर 100 में से 66 का रहा और, अ, पिछले साल हम 67 पे थे और 2020 तक हमें फ्री घोषित किया जा रहा था इस रिपोर्ट के हिसाब से, और फिर हम पार्टली फ्री की कैटेगरी में आ गए। ठीक है, तो, अ, 2020 के अंदर हमारा स्कोर 71 था, we were free, then it turn to be 67 and now it has come to be 66। Okay, ये रैंक नहीं है, ये स्कोर है, हमसे कैटेगरी पूछी जा रही तो हम पार्टली फ्री हैं। फिर हम आते हैं वी डेम की डेमोक्रेसी रिपोर्ट के बारे में। अगेन ये दिखा, ये बताएगा कि आपका देश कितना डेमोक्रेटिक है या नहीं है। सो डेमोक्रेसीज की स्टडीज़ ने की है। इंडिया का रैंक रहा 93rd। V Dem's democracy report. So it has been release by V Dem Institute at Sweden's University of Gothenburg. और वी डेम का मतलब वेराइटी ऑफ डेमोक्रेसीज है ना, आप डेमोक्रेसी तो हो पर कौन सी वेराइटी ऑफ डेमोक्रेसी में अप्लाई करते हो। सो इंडिया को इसने ऑटोक्रेसी बताया है, इलेक्टोरल ऑटोक्रेसी, यानी कि आप इलेक्शंस करवाते हो लेकिन you are electoral autocracy. Elections के बावजूद आप डेमोक्रेटिक नहीं हो, आप ऑटोक्रेसी की तरफ ज़्यादा, अ, दिखते हो रादर देन अ डेमोक्रेसी। और इंडिया की रैंक रही वन, अ, सेवेंटी नाइन कंट्रीज में से 93, right. So no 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 no, है ना, नो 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 से थोड़ा 9 का हिंट ले लोगे तो 93 तक पहुंच सकते हो। इंडिया को श्रीलंका, नेपाल, भूटान से भी नीचे का रैंक मिला है, जबकि हम पाकिस्तान से ऊपर रहे हैं एलडीआई के अंदर, यानी लिबरल डेमोक्रेसी Index के अंदर। मोस्ट ऑटोक्रेटिक कंट्री में किसको डाला गया है? Afghanistan, Belarus, China, Russia, Saudi Arabia. Top 5 liberal democracies. अच्छा देखिए, एकदम लिबरल डेमोक्रेसी में कौन आए हैं? Sweden, Denmark, Norway, Costa Rica and New Zealand. So हम किसमें आए हैं? इलेक्टोरल ऑटोक्रेसी के अंदर, and we have been ranked 93 out of 179 countries by V Dem. What is the rank of India in EIU's 2021 Democracy Index? यानी EIU, EIU is what? Economist Intelligence Unit की Democracy Index 2021 में इंडिया का क्या रैंक रहा? India stood 46th among 167 nations. तो हमारा 46th रैंक रहा है। ओवरऑल स्कोर हमारा 0 टू 10 में से 6.91 रहा। पिछले साल हम 53rd स्पॉट पे थे, सो दैट वेज, uh, इंडिया का रैंक चेंज हुआ है। देन, uh, करंट स्टेट हमारा डेमोक्रेसी का वर्ल्ड वाइड क्या है, ये रिपोर्ट ये दिखाती है। टॉप किसने किया है? नॉर्वे ने टॉप किया है। देन, uh, अफगानिस्तान बिल्कुल बॉटम पे है, right. So that is it. EIU की डेमोक्रेसी रिपोर्ट में 46 हैं हम।
नेक्स्ट हम आते हैं RSF 2022 world press freedom index, यानी कि आपकी प्रेस को, प्रेस जो होती है, जर्नलिज्म है, प्रिंट मीडिया है एटसेट्रा, प्रेस को कितना फ्रीडम है उसके बेसिस पे इंडिया का रैंक रहा one fiftieth from 180 countries, among 180 countries. So RSF is reporters without borders. अब आप बोलोगे आरएसएफ का फुल फॉर्म तो इससे मैच ही नहीं हो रहा, reporters without borders. So it is basically reporters sans frontier, sans without के लिए यूज़ किया जाता था, तो उस, और frontier is border. So reporters without borders ने रिलीज़ किया है twentieth world press freedom index और उसमें इंडिया का रैंक डेढ़ सौ, one five zero, one five zero याद करना सिंपल है, डेढ़ सौ है ना, डेढ़ सौ, डेढ़ सौ रुपये में हमारे प्रेस को ख़रीद लिया जाता है, वैसे याद रख सकते हैं। और हम फॉल हुए हैं एट पोजीशन से, पहले इतना बुरा हाल नहीं माना जा रहा था। देन पाकिस्तान, श्रीलंका, बांग्लादेश और म्यांमार के यहाँ पे रिजल्ट्स आप देख सकते हो। सो, यहाँ देखिएगा, ये जो पिक्चर मैं आपको बोलती हूँ, पिक्चर्स इंपॉर्टेंस होल्ड करती हैं, ये बताएंगी कि कौन से हमारे नेबर्स हैं जिनका रैंक गिरा है या इम्प्रूव हुआ है। इंडिया की बात करें, हमारा रैंक गिरा है पिछले साल, ये 2021 में 142 था, 150 है। अफगानिस्तान गिरा है, पाकिस्तान गिरा है, बांग्लादेश गिरा है, चाइना का इम्प्रूव हुआ है दो पॉइंट्स, नेपाल का अगेन इम्प्रूव हुआ है, काफ़ी ज़्यादा इम्प्रूवमेंट देखा है ना आप नेपाल ने, भूटान ने भी अच्छा खासा इम्प्रूवमेंट दिखाया है। सो नॉर्थ कोरिया बिल्कुल बॉटम पे रहा, जहाँ पे प्रेस फ्रीडम बिल्कुल नहीं देखी गई। और आ, इसी के साथ साथ मुझे एक क्वेश्चन आपसे पूछना था पर मैंने ऑलरेडी लिख दिया है, no problem. World press freedom day कब मनाया जाता है? तीन मई को मनाया जाता है, थर्ड मई। और हमारी नेबरिंग कंट्रीज़ में सबसे अच्छा रैंक किसका है? भूटान का है, है ना, वहाँ प्रेस फ्रीडम काफ़ी अच्छी देखी गई है। नेक्स्ट हम आते हैं अब यूनिवर्सिटी रैंकिंग्स पे। एशिया यूनिवर्सिटी रैंकिंग्स होती हैं, टाइम्स यूनिवर्सिटी रैंकिंग्स होती हैं। Let us come over to that. Asia university ranking 2022 by Times Higher Education, four Indian institutions top hundred में देखे गए। कौन कौन से वो हैं वो सीधे सीधे आप यहाँ से देख लीजिए। Indian Institute of Science IISc Bangalore जिसे हम कहते हैं, JSS Academy of Higher Education Mysore के अंदर है, IIT Ropar and IIT Indore, ये चार हमारे टॉप हंड्रेड इंस्टीट्यूशंस में शुमार हुए हैं जिसमें आईआईएससी बैंगलोर ने इंडिया से टॉप किया है। सो सो छः सौ सोलह यानी six one six universities thirty one country की और टेरिटरीज की स्टडी की गई और India was third most represented country, यानी कि सबसे ज़्यादा हमारे इंस्टीट्यूशंस रिप्रेजेंट इसमें किए गए। सो सेवेंटी वन इंस्टीट्यूशंस ने पार्टिसिपेट किया इस बार ranking में फ्रॉम इंडिया। आईआईएससी बैंगलोर ने टॉप किया है, टॉप फिफ्टी की लिस्ट में अकेला यही पहुंच पाया है। जापान मोस्ट रिप्रेजेंटेड नेशन रहा, एक सौ अठारह इंस्टीट्यूशंस ने रिप्रेजेंट किया। चाइना की दो यूनिवर्सिटीज़ ने टॉप किया है इस पूरी ranking के अंदर, Tsinghua and Peking universities, first और सेकंड प्लेस इन्होंने हासिल की। तो आप आईआईएससी बैंगलोर याद रखेंगे, एशिया यूनिवर्सिटी रैंकिंग्स में इंडिया से टॉप रहा।
QS World Ranking 2023 of top 200 varsities release. QS is Quacquarelli Symonds और, अ, इन्होंने वर्ल्ड ranking इशू की है जिसमें अगेन इंडिया से टॉप किया है IISc Bangalore ने। वर्ल्ड ranking इसकी रही 155th। IIT Bombay 172 रहा, IIT Delhi 174 रहा। सो टॉप 200 के अंदर इंडिया से 3 यूनिवर्सिटीज़ देखी गई हैं। Massachusetts Institute of Technology MIT इसने टॉप किया है, followed by University of Cambridge and Stanford. फिर हम आते हैं बिल्कुल अलग एक न्यूज़ पर, that is gold. So India ranks fourth, India का रैंक फोर्थ रहा in global gold recycling in 2021 as per World Gold Council report. World Gold Council की रिपोर्ट रही कि 2021 में ग्लोबल गोल्ड रिसाइकलिंग में यानी गोल्ड को रिसाइकल करने में इंडिया का कौन सा रैंक रहा, फोर्थ रैंक रहा। और हमने पिछले साल 75, अ, टन ऑफ गोल्ड को रिसाइकल किया है। एंड ये जो रिपोर्ट है इसका टाइटल था gold refining and recycling. Top 3 nations कौन से रहे? चाइना 168 टन रिसाइकल किया, Italy and US. Okay, global liveability index 2022 यानी कौन सी जगह रहने योग्य है, लिवेबल है, उसका एक पूरा, अ, Index सामने आया। Global liveability index world most liveable cities, cities को रैंक करता है और ये EIU यानी इकोनॉमिस्ट इंटेलिजेंस यूनिट ने रिलीज़ की है। इन्होंने 173 कन-, सिटीज़ को रैंक किया, जिसमें इंडिया से अगर हम बात करें तो इंडिया की नई दिल्ली जो है, न्यू दिल्ली, वो 112th place लेकर के आई है और मुंबई 117 पोजीशन पे आई है। ठीक है, so out of 173 cities 112 position Delhi and 117 Mumbai. Most liveable में टॉप 3 कौन सी रही? Vienna from Austria, Copenhagen and Zurich. Pakistan की कराची और बांग्लादेश की ढाका लीस्ट लिवेबल सिटीज़ के अंदर दुनिया के रैंक की गई हैं। Okay, so this is it. Then coming over to global peace index 2022, कहाँ पे पीस प्रिवेलेंस ज़्यादा देखी गई, शांति, अ, ज़्यादा देखी गई, आपस में बहुत ज़्यादा रिफ्ट्स या झगड़े नहीं देखे गए, उसके बेसिस पे देखे ये। इसको इशू किया है एक Institute for Economics and Peace ने। 163 कंट्रीज़ को जज किया गया 23 पैरामीटर्स पे, जिसमें कि डोमेस्टिक और इंटरनेशनल कॉन्फ्लिक्ट्स आपके तो नहीं हो रहे हैं, उसके बेसिस पे इंडिया का रैंक 3 प्लेसेस इंप्रूव हुआ और हम 135 पे रहे हैं। एक इंसान शांत, फिर थर्ड इंसान शांत, फिर फिफ्थ इंसान शांत, तो ऑड है इंडियंस के लिए शांति ऑड है, बिकॉज हम तो परिवार में भी आपस में नोकझोंक करते ही रहते हैं ना, तो ऐसे करके आप 135 याद रख सकते हैं। आइसलैंड सबसे शांत रहा, आइस है, ठंडा है, तो सबके दिमाग ठंडे हैं, और ये टॉप पे ही है, 2008 से अभी तक टॉप पे है। 7 ऑफ द 10 कंट्रीज जो हैं टॉप 10 में वो यूरोप से ही हैं पीस Index के अंदर।
फर्दर देखते हैं इसमें यूएस 129 स्पॉट पे है और अभी तक का यूएस का सबसे लोएस्ट स्कोर ये रहा 2008 से, और फिफ्थ कंसेक्टिव ईयर में अफगानिस्तान लीस्ट पीसफुल सिटीज़ में काउंट, अ, कंट्री के अंदर काउंट किया गया है। <coughs> साउथ एशियन नेशंस की अगर हम बात करें तो भूटान जो है उसने टॉप किया है नाइनटीन्थ रैंक के साथ, उसके बाद नेपाल, श्रीलंका, बांग्लादेश। पाकिस्तान वन फोर्टी सेवेंथ रैंक पे है और हमारा रैंक क्या है 135। Next, World Bank report states extreme poverty in India decline by 12.3%. World Bank की एक रिपोर्ट आई है कि भाई जो एक्सट्रीम पॉवर्टी है, बहुत ज़्यादा जो गरीबी है, एक्सट्रीम वाली यानी, अ, बिल्कुल आखिरी छोर तक जाने वाली है ना, एक हायर एक्सट्रीम होता है, एक लोअर एक्सट्रीम होता है, उसमें गिरावट दर्ज की गई है 12.3% की और 22.5% था ये गे-, 2011 में एक्सट्रीम पॉवर्टी और 2019 के अंदर 10.2% रह गई है as per World Bank policy research working paper. और डिक्लाइन जो है वो रूरल एरियाज़ में मच हायर है देन इन अर्बन एरियाज, यानी ये जो पॉवर्टी में, एक्सट्रीम पॉवर्टी में गिरावट दर्ज की गई है ये रूरल एरियाज़ में ज़्यादा की गई है, यानी वहाँ पॉवर्टी कम हुई है इस रिपोर्ट के हिसाब से। And with this we are done with 2022 के जितने भी इंपॉर्टेंट इंडेसेस और रैंकिंग्स इशू हुई थी, लेकिन उससे पहले जो कुछ इंपॉर्टेंट इंडेसेस और रैंकिंग्स थी उनका एक क्रक्स यहाँ दे दिया है, आप चाहें स्क्रीनशॉट ले लें, चाहे नोट्स ले लें और पीडीएफ लेते हो तो मिल ही जाएगा। जैसे कि ग्लोबल ड्रग पॉलिसी Index में इंडिया, ये सारे इंडिया के रैंक्स आपको दिखेंगे सिर्फ, ठीक है। सो क्लाइमेट चेंज परफॉर्मेंस Index में, ट्रेस ग्लोबल ब्राइबरी रिस्क में, so these are all just, just a quick, uh, sneak peek into पहले की रैंकिंग्स, तो ये भी आप थोड़ा मेंशन देख लीजिएगा। And we are done with the important indices and rankings. I am undergoing viral और उस वजह से एनर्जी आज की वीडियो में आपको बहुत, uh, अच्छी देखने को शायद नहीं मिली होगी, but anyways I tried my level best to make you, uh, understand all the indices. तो हमने नेशनल इंटरनेशनल दोनों कंप्लीट कर लिए हैं। I really hope upcoming examinations में अगर यहाँ से क्वेश्चन बनता है इस एरिया में से, तो ये दोनों वीडियोस जो हमने नेशनल इंटरनेशनल इंडेसेस के किए हैं ये आपको डेफिनेटली हेल्प करेंगे। I won't be leaving you without a good, uh, thought provoking quote, and that is don't measure your progress using someone else's ruler. Uh, आप कितना अच्छा कर रहे हैं या कितना बुरा कर रहे हैं उसका कंपैरिजन सिर्फ आपके ही प्रीवियस परफॉर्मेंसेस से होना चाहिए, तब तो आप एग्जैक्ट पता कर पाओगे आप प्रोग्रेसिव हो या रिग्रेसिव जा रहे हो। क्योंकि आपने बेंचमार्क किसको लिया है, अगर किसी और की प्रोग्रेस से खुद को कंपेयर करोगे तो अगर अपने से नीचे वाले इंसान को जो स्लो प्रोग्रेस कर रहा है उससे कंपेयर करोगे तो बहुत फास्ट मूविंग फील करोगे, और हो सकता है आप एक्चुअली उतना फास्ट मूव नहीं कर रहे हो in whatever areas you are judging, वो पढ़ाई हो, हेल्थ हो, रिलेशनशिप्स हो, हेल्दी हैबिट्स हो, है ना।
और अगर अपने से ऊंचा जो इंसान जो पहले से आपसे बहुत आगे उससे कंपेयर करोगे तो हमेशा ही डिमोटिवेटेड फील करते रहोगे, ऑल्दो आप पर्सनल लेवल पे ग्रो भी कर रहे हो। So it is very important कि हम हमारी प्रोग्रेस किसी दूसरे इंसान के रूलर पे बेस होकर के कंपेयर ना करें। जैसे कि पेरेंट्स का कई बार होता ही है ना, पेरेंट्स का स्पेशली होता है, हमने भी सुना है बड़े होते होते कि सो एंड सो स्टूडेंट या सो एंड सो बच्चा इज़ डूइंग दिस मच, देखो तुम कहाँ हो। हमेशा खुद को खुद से कंपेयर करो। पिछले एक साल में या आज ही के दिन पिछले साल में कहाँ था और आज कहाँ हूँ in terms of so and so, या पिछले मंथ से लेके अभी तक मैं कहाँ तक पहुँचा हूँ। तो पिछले वीडियो में मैंने आपको बताया था ट्रैक कीजिए, जब तक आप अपनी परफॉर्मेंस ट्रैक नहीं करोगे आप इंप्रूवमेंट का पता नहीं लगा पाओगे। आज के वीडियो में मैं बोल रही हूँ कि ट्रैक कीजिए, पर खुद की ही प्रीवियस परफॉर्मेंस से ट्रैक कीजिए। That is very important to find out the real progress और growth that you are making. ठीक है, तो मोटिवेट या डिमोटिवेट दूसरों को देख के नहीं होना है, खुद को खुद की ही प्रोग्रेस से देख के होना है, और डिमोटिवेट तो होना ही नहीं है, है ना। इंप्रूवमेंट अभी तक नहीं आया तो आ जाएगा। On this note I take your leave, see you very soon in another video. Monthly current affairs अब शुरू करेंगे अगस्त का, तो जल्दी ही मिलते हैं। Take very good care of yourself. Tata.